नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हिमांशु और आप देख रहे हैं YouTube का technology channel Heman Tech. Heman Tech में मैं आपको बताता हूं टेक्नोलॉजी और साइंस के बारे में। साइंस में नए क्या इन्वेंशन हुए हैं, टेक्नोलॉजी में नया क्या चल रहा है, कौन सी टेक्नोलॉजी आपको कैसे इस्तेमाल करनी है और कैसे सिक्योर तरीके से इस्तेमाल करनी है। तो दोस्तों मेरे साथ बने रहिए और देखते रहिए Heman Tech. दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि Nokia का 3310 जो मोबाइल है, जो छोटा सा टिल्लू सा मोबाइल फोन जो पुराना वर्जन को इन्होंने नया पॉलिश करके जो यूज किया है, इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, क्या क्या बातें हैं जिसके कारण ये लेना चाहिए और क्या क्या बातें हैं जिसके कारण नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों देखते रहिए। तो दोस्तों Nokia 3310 Nokia ने दोबारा से लॉन्च किया है। जो पुराना मॉडल था उसका नंबर भी था 3310 और नया जो है इसका भी मॉडल है नंबर 3310। तो दोस्तों ये हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ये बहुत डिबेट की बात है। एक्चुअली हम ले तो क्यों लें आखिर, जब इतने सारे स्मार्टफोन्स हमें 5000 और 7000 में मिल रहे हैं तो हम Nokia 3310 3500, 3400 या सपोज 3000 में भी हम क्यों लें। तो ये सवाल तो बहुत बड़ा है। देखते हैं कि इसमें मेरी क्या राय है और आप सबकी राय क्या है। तो अपनी राय भी हमें बताइएगा कमेंट में। सबसे पहली बात कि Nokia 3310 ये एक छोटा सा टिल्लू सा मोबाइल है जो पॉकेट में कहीं भी आ जाएगा। दूसरी बात यह है कि इसमें कैमरा भी है 2 मेगापिक्सल का विथ फ्लैश है, तो ये एक अच्छी बात है जिसके कारण हमें लेना चाहिए। और तीसरी जो बात है, इसमें रेडियो भी है और MP3 player भी है। तो अगर हमें काफ़ी देर तक अगर हम ट्रैवल करते हैं, हमें गाने सुनना है और आराम से बस में या ट्रेन में या प्लेन में ट्रैवल करना है तो हम MP3 चला सकते हैं, गाने चला सकते हैं और रेडियो सुन सकते हैं। ये एक अच्छी बात है। दूसरी बात यह है कि इसकी बैटरी लाइफ जो कि 1200 मिली एम्पियर आवर की इन्होंने बैटरी लाइफ बताई है और इनका कहना है कि 22 आवर्स का टॉक टाइम मिलेगा। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो 22 आवर्स का टॉक टाइम बहुत ही ज़्यादा होता है नॉर्मल यूजर के लिए। और अगर जैसा कि मैंने पहले वीडियो में बताया था कि अगर आप 10-10 मिनट के 10 कॉल भी आप दिन में रिसीव करते हो या कॉल करते हो तो करीब करीब 100 मिनट के आसपास होते हैं। यानी कि इसको 2 घंटा अगर हम कर लें, 120 मिनट 2 घंटा अगर कर लें तो 2 घंटा और इन्होंने 22 घंटे का जो बैटरी का बैकअप बताया हुआ है, तो इसका हाफ कर लीजिए, यानी कि 11 दिन के आसपास चलना चाहिए बैटरी बैकअप। अगर चलो स्टैंड बाय टाइम नाइट का अगर यूज इसमें से डिडक्ट कर दे तो 11 दिन नहीं तो कम से कम 8 दिन तो चले। यानी अगर हफ्ता भर आपको बैटरी अगर चलता है, 1 वीक तक अगर आपको बैटरी चलता है तो इसमें लेने वाली बात है, इस मोबाइल को लेना चाहिए ऐसा लगता है, क्योंकि इतना बैटरी तो किसी का नहीं चल रहा है फिलहाल आज के डेट में। थोड़ा और ज़्यादा बैटरी देता है, इसमें काफ़ी जगह भी था, काफ़ी मोटा भी बनाया गया है अगर देखा जाए तो काफ़ी जगह थी। अगर ये Nokia वाले चाहते तो थोड़ा और बड़ा बैटरी भी दे सकते थे, बट शायद इनका कुछ प्लान होगा आगे और इस मोबाइल को लेकर के। तो ये एक लेने वाली बात हो गई दोस्तों। और जो हमारी जो इंडियन फैमिली जो होती है, हम जो इंडियन फैमिलीज होते हैं काफ़ी कंजर्वेटिव टाइप के होते हैं। हम इस मोबाइल को इसलिए भी ले सकते हैं कि इसमें इंटरनेट नहीं है। अब इंटरनेट नहीं है ये तो कोई अच्छी बात नहीं है आज के डेट में, बट हम उन लोगों को दे सकते हैं जिनका इंटरनेट का बिल्कुल भी यूज नहीं है और जिनको चार्जिंग करने का ध्यान नहीं रहता है और जो चार्जिंग करना नहीं चाहते हैं। सपोज कि हमारे घर में छोटे बच्चे हैं जो कि बाहर ट्रेवल करते हैं, स्कूल जाते हैं, कॉलेजेस जाते हैं, क्लासेस में जाते हैं, ट्यूशन्स में जाते हैं, उनके पास हम ये मोबाइल दे सकते हैं ताकि ये कहाँ है किधर है इस बात की हमें जानकारी मिल सके और इनको ज़्यादा इंटरनेट का एक्सेस भी ना हो। जैसा कि हम इंडियंस कंजर्वेटिव फैमिली में ये चीज़ें होती हैं कि बच्चों को ज़्यादा यूट्यूब और इंटरनेट नहीं देना है, तो इस वजह से भी हम इसको ले सकते हैं। और एक और चीज़ मैं चाहता था कि इन्होंने अगर इस मोबाइल को वाटरप्रूफ बनाया होता तो और भी सोने पे सुहागा हो जाता है, चार चांद लग जाते हैं। तो कि जबकि ये तो वाटरप्रूफ नहीं है, कहीं भी लिखा हुआ नहीं इस चीज़ में मोबाइल में या स्पेसिफिकेशन में कि इसमें वाटरप्रूफ है। तो दोस्तों इसमें जो है 16 MB की इंटरनल मेमोरी भी दी गई है और SD card का सपोर्ट भी है, जिसके कारण फिर से एक और बात हो जाती है कि एक लेने का कारण बन जाता है। वैसे मुझे अगर पूछा जाए और मेरे पास जबकि 2-3 स्मार्टफोन है मेरे पास, मेरे जेब में ऑलरेडी रहते हैं, तो मैं चाहूँगा कि इसको लूँ मैं, ताकि मैं इस पर सिर्फ कॉल रिसीव करूँ और इसमें बैटरी चार्जिंग करने का ज़्यादा मुझे झंझट नहीं रहेगा और तकलीफ नहीं रहेगी। अगर इन्होंने 1 वीक का बैकअप दिया तो बहुत अच्छा होगा। इसमें एक और अच्छी बात है कि बच्चों को दे सकते हैं हम, और जो लोग इंटरनेट से ज़्यादा यूज तो नहीं है, जिनको इंटरनेट की ज़रूरत ही नहीं है, ऐसे लोगों को दे सकते हैं हम। या फिर घर में स्टैंड बाय के तौर पे हम इसको रख सकते हैं इस्तेमाल करने के लिए कि सपोज कोई फ़ोन नहीं लग रहा है तो इसमें कर दिया, इसकी तो बैटरी ख़त्म होती ही नहीं है, इस बात को लेकर के भी हम इसको ले सकते हैं। और ज़रूरत पड़े तो, और Nokia का 2 मेगापिक्सल का कैमरा है तो काफ़ी बेहतरीन ही होगा, क्योंकि इनका जो कैमरा क्वालिटी रहता है ये बहुत ही अच्छा रहता है, तो इस कारण से भी हम ले सकते हैं। और नहीं लेने वाली जो बात है वो ये है कि 3000 में हमें काफ़ी सारे ऑप्शन भी मिल जा रहे हैं मार्केट में अगर देखा जाए तो हम Nokia क्यों लें, दूसरे मोबाइल क्यों न लें, ऐसी वाली बात भी हो जा रही है। तो इसमें ऐसा क्या है अलग चीज़ जो कि हम दूसरे मोबाइल में नहीं है और हम 3000 में न लें। मोबाइल तो 1700 और 800 900 से भी अवेलेबल है मार्केट में। हाँ, ये बात अलग है कि ये चाइनीज़ मोबाइल्स होंगे जिनकी बैटरी बैकअप इतनी अच्छी नहीं होगी, बट कुल मिला के तो मुझे लग रहा है कि Nokia का 3310 एक रखा जा सकता है अपने पास, जस्ट because कि इसमें इंटरनेट नहीं है। और हाँ दोस्तों, इसमें जियो तो चलने वाला नहीं है, आप दिमाग से निकाल दो, क्योंकि ये 2G handset है।
तो जियो का तो ऑप्शन पहले ही ख़त्म हो गया, क्योंकि आज तो हर किसी के पास जियो का सिम है और फ्री कॉलिंग वाला सिम है, तो ये तो चलने वाला नहीं है। और सपोज गलती से चल भी गया, हम मान लेते हैं चलो चल भी गया, क्योंकि अभी तक तो मोबाइल हाथ में आया नहीं है, टेस्टिंग किया नहीं है, तो मैं पूरी तरह से बता नहीं सकता हूँ कि चलेगा नहीं चलेगा। बट 2G होने के नाते मैं इतना तो कह सकता हूँ कि इसमें जियो सिम नहीं चलेगा। तो अगर हम इसको लेते भी है तो जियो सिम चलता है तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी, हम इसमें फ्री कॉलिंग वगैरह का मजा ले पाएंगे, जियो प्राइम का ऑफर बंडल करके हम। लेकिन जियो मोबाइल का ऑफर इसमें अपने को बजट में नहीं आ पाएगा, क्योंकि 303 रुपये के पर मंथ की बिलिंग है, उसकी रिचार्ज है। तो दोस्तों इसमें तो जियो का सिम कार्ड तो चलने वाला नहीं है, क्योंकि ये 2G का हैंडसेट होगा और जैसा कि जियो 4G supported handsets में ही चलते हैं, तो इसमें जियो का तो पत्ता पहले ही कट हो गया है, तो जियो तो इसमें चलने वाला नहीं है। आप नॉर्मल कोई भी दूसरे ऑपरेटर्स का सिम रख सकते हो इनकमिंग आउटगोइंग के लिए, तो एक बात हो जाएगी इसमें। तो दोस्तों मुझे बताइए कि ये आप लेना चाहोगे या नहीं लेना चाहोगे। मुझे तो लगता है कि एक हैंडसेट घर में रखने में या बच्चों के पास देने में मुझे कोई हर्ज नहीं लगता है, या अपने पास भी रखने में अगर सिर्फ इनकमिंग और सिर्फ आउटगोइंग करनी है तो कुछ हर्ज नहीं है एक हैंडसेट लेने में। मुझे आप बताइए कमेंट में कि आप इसको लेना चाहोगे या नहीं लेना चाहोगे। 3000 के आसपास, 3500 के आसपास अगर ये मोबाइल लॉन्च होता है अप्रैल में, अप्रैल के 15 तारीख के आसपास तो। और दोस्तों अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और लाइक बटन दबाएं, और ताकि मैं इसी तरह के वीडियो आपके पास रोज लेके आता रहूं और आपको टेक्नोलॉजी में इंफॉर्मेशन देता रहूं और साइंस के बारे में बताता रहूं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, वंदे मातरम, जय हिंद।